गंगा और गंडग के संगमस्तल पर दीपोत्साव का अदभुत नजाराद देखने को मिला स्वनपुर के बाबा हडिहरनाथ छेत्र के घाटों पर एक लाख क्यावन हजार दिये एक सांथ जलाए गये जिसमें 35,000 दिये नदी में जलाए गये जिसके लिए चार नाओ को खास तोर पर तयार किया गया था स्वनपुर के नमामी गंगे घाट पर चारो नाओ को पूरी तयारी के साथ गंड़क नदी में उतारा गया था जिस पर मौजूद दियों को जलाकर गंड़क नदी में प्रवाहित किया गया इस तरह 35,000 दिये गंड़क नदी में छोरे गये इसके अलाबा एक लाख 20,000 के आसपास दियों को पुल घाट, नमामी गंगे घाट, काली घाट, कौनहरा घाट सहीद, आधा दर्जन घाटों पर प्रजवलित किया गया जिसकी तैयारी सुबस से ही स्थानी लोग कर रहे थे कारेक्रम की सुरुआत बिहार के प्रूडी जीपी गुपते सुरपांडे ने दीप प्रजवलित कर किया जिसके बाद तमाम घाटों पर दिये जलाए गये इस अध्भुत नजारे को देखने के लिए वैसाली और पटना जिले से भी लोग सारन जिले के सोन पर पहुंचे थे इस अध्भुत कारेक्रम के लिए भारी मात्रा में पुलिस बलों को भी तैनात किया गया था उद्घोषना के जिम्मेवारी इस थानी गौरब कुमार को दी गई थी जो भोजपूरी के जाने माने अभिनेता है वो लगतार अपनी दमदार आवाज से कारेक्रम को भक्ति प्रुवक संचालित कर रहे थे कारेक्रम की शुरुवाद जैकारे के साथ की गई इसके बाद दिया जलाने का कारेक्रम सुरू हुआ इस दवरान बिहार के पूरु डीजीपी गुप्ति सुरपांडे ने कहा कि गंगा और गंडक के संगमस्तल पर स्वनपूर के सभी संपरदाय के लोगों ने मिलकर दिपोच्षाव का जो आयोजन किया है उसका मुझे पूरा विश्वास है कि पूरे देश में यह एक सकरात्मक संदेश जाएगा कि हर सर्म्मृत यहाँ पर द जिलाएव साहिए ऐस ओवान से कर रहे हैं कि हर सा हम यह यहां पर आपर यह जए अ सब्जार ठाल इसका प्रॉड़निक महत्त्व है जजी ग्राह की लड़ाई जो प्रालम हुए-प इसका समापन यहाई था यहीं गज्ज का विधार हुआ पूरा विश्वास ए इस से पूरे देश में एक पूजिटीवीटीग लहर आएगी और लोग सनातन संस्कृति के परती जागरूप होंगे, धर्म का आचरण करेंगे, छल, कपड, पपंच छोड़ करके जीवन को सरण और निश्चल बनाने का संकल्प लेने का आज दीन है, असंत पर संखत का विजय जो हुआ उसका वो दीन है, तो मुझे पूरा विश्वास ह है कि यह जो वत्तों का महत्तों संखती बड़ा है, आने वादे समय में इसकी पूरे देश में मचेगी, और सारे देश में इसका प्रकास मचेगी.